हाई गाईज वेलकम बेक टो मैं चैनल तो आजके वीडियो में आप लोगों के साथ की वीडियो ने बने करें वाले तो तो आए डोस्तो पसंद आगे उसे लाइक एंड शेयर करना मत भूलेगा और मेरे चैनल को सब्स्राइब करना भी तो आए जोस्तो अपने वीडियो स्ट करते हैं कreally तो कि यहां दोसरे सब्सक्रेंबाद करते हैं इसे ओट्र आप देख सकते हैं मैं कि आप अच्छी है साफ साफ मेंचेंगीतं फैन्म में डिखा दे रहे हैं तो आपका दे यह डिखा देरी बयुक्ते में अब लिखा करता है अब मैं आपको बता देती हूँ, इसके साथ मैंने से honey order किया है, आपको इसमें बहुत सारे वारियंट पल जाएंगे, saffron मिल जाएगा, pineapple मिल जाएगा, मतलब आपने skin tune के according इसे order कर सकते हैं, और जैसे ये claim करता है कि ये एक जो हमारी जो Indian culture है, Indian traditional ने जो बहुत सारी पुरान जैसे बोली, सद्यों से जो इस्तमान होता आया है, Ayurvedic recipe उसी को modern touch देकर के बनाया गया है, कम से कम इसमें जो लिखा हुआ है कि 5,000 साल पुरानी जो हमारी Ayurvedic recipe है, उसे scientific, modern touch में कर्मेट करके बनाया गया, तो 100% natural है, और ये Ayurvedic ये इसमें जैसे लिखा है कि ये botanical extract में पूरी तरीके से natural है, नाशनरल चीजहों को मिला करके बनाया गया है, तो ये पूरी तरीके से आपके skin पे safe है, dermatologically tested है, जी हाँ, yeah, dermatologically tested है, आपके skin के लिए मतलब भी पूरी तरीके से safe है, और कि किसी पे तरीके कोई preservative का use नहीं किया गया, तो ये बहुत अच्छी बात है क जब आपे इसकी आफ्ते कि ड markets करती यां अधर पैकेजिंग की अब में बात करती हूं कि अंदर से दिखदा कैसे हैं तो आप देख सकते हैं अंदर से कुछ इस तरीकी से इसकी बोलटेल है और जो quantity के बात करती हूं तो 120 ml है जी हां और प्राइस में आपको बताए नहीं इसको प्राइज है 149 रुपीज है लेकिन आप से ओनलाइन ओर करते हैं तो आपको यह करीब 100 रुपाय के आजपक्रास मिल जाएगा मैंने इसे परफल से और किया तो मुझे यह मैंने कई साथ तुझियां दोस्तों बात कर रहे हैं इसकी अब यह बहुत ही अच्छा है आपके पेस को जैसे मैंने यूज किया वो बता रही हूं इस सबसे बहली बात तो यह बहुत ही माइल्ड है जी हां आपको इसको लगाने इसको इरिटेशन को चिप चिप नहीं होती जबकि यह बह ही जेंडल है स्मेल की बात करो तो बिल्कुल नैशरल है अभी मैं आपको इसको खूल के भी दिखाऊंगी और बहुत अच्छी से आपकी मेकप को रिमूव करता है यह सबसे पहली बात है इंपुरिटी हो कुछ भी हो आपके पेस को बिल्कुल साफ करके अपके फ्रेश को देता है अब मैं आपको इसका डेमो दिखाती हूंगी किस तरीके से यह हमारे मेकप को रिमूव करता है यह फोमिंग पेस क्लेंजर है और शाल प्लाइप उसे बहुत अच्छी दिन साल आप इसे अराम से रखतर के यूश कर सकते हैं तो मैंने इसे लिया एक कॉटन बॉल इसे अब इसे लगा कर incumbu दिखा रहे हूं कॉर देख सकते मेरा कि अराम से मेरा मेकप को यह रिमूव कर रहा है बुझे है कोई महंनत नहीं करनी अगर आप नॉर्मल अगर यूज कर रहे हैं तो आप क्या करिए अपने पेस को वेट करिए उसके बाद जैसे मैंने लिया है कुछ ड्रॉप्स इसको अब बता दूँग जैसे वेट किया उसके बाद इस तरीके से आप इसे निकाले क्वांटिटी जैसे मैं लिखाई इससे ज़्यादा भी आप ले सकते हैं उसके बाद पानी डाल करके इस तरकेस करें तो यह फोमिंग फेस क्लिंगर इसको लगाने के बाद आपके फेस पे हलके से बबल यह जिसे बूलिंग फोम बनेगा और आप इसे फेस को वाश कर लिए प्रस्मी इसको लगानी बाद देख सकते हलका हलका अभी मैंने इसमे वाटर का यूज नहीं किया उसके बाद भी यह फेस में जाब से बन रहा है तो यह बहुत ही अच्छा है आपकी फेस को साब भी करेगा जैसे मेंने मेकप रिमूब करके दिखाए वह आपकी मेकप को भ सकती तो यह था मेरा आज का वीडियो और इसी बाद कर sm other को अगर आपको मेरा यह इवीडियो और यह मेरा रेइंस पर दाना ह를 और जोस्तों लेकल को उडिक है अजमीटे e